नमस्कार दोस्तों, जय मां भद्रकाली, जय महाकाल। हमारे YouTube channel Prachin Mantra Rahasya में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम आपको शत्रु मारण विधि यानी कि शत्रु मारण विधि का एक ऐसा पावरफुल भैरव मंत्र और संपूर्ण विधि के साथ बताने जा रहे हैं जिसकी सहायता से आप अपने बड़े से बड़े शत्रु से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पा देंगे। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही पावरफुल टोटका है, आजमाया हुआ टोटका है। इस टोटके से आज तक कोई भी व्यक्ति बच नहीं पाया है। दोस्तों, यह जो टोटका है इसकी संपूर्ण विधि आज मैं आपको बताऊंगा, तो इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखिएगा। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले नीचे दिए लाल बटन के ऊपर क्लिक करें और अभी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बताता हूं कि इस टोटके का इस्तेमाल किस प्रकार से करना है। दोस्तों, यह जो टोटका है यह दक्षिण भैरव यानी कि टोटल बारह बावन भैरव होते हैं, उनमें से एक भैरव है दक्षिण भैरव, और उन्हीं का ही मैं आज आपको शत्रु मारण मंत्र बताने जा रहा हूं। यह संपूर्ण विधि आपने किस प्रकार से करनी है, इस विधि की पूरी जानकारी आपको देने जा रहा हूं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपने इस टोटके को करने के लिए अमावस्या और शनिवार, इन दोनों में से किसी एक दिन को चुनना है और किसी भी दिन आपने इस टोटके को नहीं करना है। दूसरी बात यह है दोस्तों कि यह टोटका घर से बाहर किया जाता है, तो आप कोशिश कीजिए कि आप घर से बाहर किसी एकांत स्थान में इस टोटके का जो ये विधि है, इस पूरी विधि को अंजाम दें। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपने अपने शत्रु का एक पुतला बनाना है। अब पुतला आप उसके पांव की मिट्टी लेके उसमें आप नदी के किनारे की मिट्टी या चौरस्ते की मिट्टी डालकर उसका पुतला बना सकते हैं, और उसके अलावा आप आटे का पुतला बना सकते हैं, या फिर अपने शत्रु का पहना हुआ आपने कोई भी कपड़ा ले लेना है, या फिर उसके हाथों से स्पर्श किया हुआ कोई भी कपड़ा ले लेना है, उस कपड़े से भी आपने पुतला बना लेना है। तो जब भी आप पुतला बनाएं, आपने आंखें बंद करके उस पुतले को अपने हाथ में लेके अपने शत्रु का नाम, उसकी फोटो अपने मन ही मन में आपने उच्चारित करनी है और अपने शत्रु का आपने आभास जो है इस पुतले के अंदर प्रवाहित करना है अपने हृदय के द्वारा। क्योंकि जब आप अपने मन में अपने शत्रु के बारे में सोचेंगे तो उस व्यक्ति का अंश इस पुतले में खुद ब खुद आ जाएगा, और बाकी आप आटे का पुतला बनाएंगे तो भी आपने यही चीज करनी है। तो इन चार तरीकों से आप अपने शत्रु का पुतला बना सकते हो। उसके बाद में दोस्तों आवश्यकता आपको पड़ेगी सात लाल मिर्च की, और लाल मिर्च सातों की सातों इस प्रकार से डंडे वाली होनी चाहिए, बिना डंडे वाली मिर्ची का इस्तेमाल आप मत कीजिएगा। उसके बाद में आपने एक लाल धागा लेना है। ध्यान रखिएगा धागा जो है वह लाल और पीले रंग का ही होना चाहिए, इसमें हरा रंग बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो इस प्रकार से आपने धागा लेना है और आवश्यकता आपको पड़ेगी सिंदूर की और सवा मीटर लाल कपड़े की।
तो दोस्तों आपने सिंदूर ले लेना है और सिंदूर आपको कब इस्तेमाल होगा हम आपको इस विधि में आराम से बताएंगे। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपने क्या करना होगा कि इन सारी सामग्रियों को आपने इकट्ठा कर लेना है। इकट्ठा करके एकांत स्थान चुनना है, वहां पर आपने नीचे लाल कपड़ा बिछा लेना है और लाल कपड़ा बिछाकर आपने बीच में रख लेना है यह पुतला और उसके चारों तरफ इस प्रकार से आपने लाल मिर्चें रख देनी है। और रखने के बाद दोस्तों आपने एक मंत्र का जाप करना है, जो मैं आपको बोलकर बताऊंगा उस मंत्र का आपने जाप करना है, क्योंकि यह दक्षिण भैरव मंत्र है तो मैं आपको बोलकर बताने जा रहा हूं, उस ही प्रकार से आपने इस मंत्र का उच्चारण करना है। तो दोस्तों मंत्र सबसे पहले आपने इस प्रकार से सारी सामग्री रख लेनी है और उसके बाद में उस मंत्र का आपने उच्चारण करना है। तो दोस्तों मंत्र इस प्रकार है: ओम दक्षिण भैरवाय तंत्र बद्ध निग्रही सर्व शत्रु संहारणी कार्य सिद्ध कुरु कुरु स्वाहा। ओम दक्षिण भैरवाय तंत्रबंध निग्रही सर्व शत्रु संहारणी कार्य सिद्ध कुरु कुरु स्वाहा। इस मंत्र को आपने टोटल ग्यारह बार पढ़ लेना है। और पढ़ने के बाद दोस्तों आपने क्या करना होगा कि आपने सबसे पहले तो यह लाल धागा लेना होगा और धागा लेकर आपने उसकी गर्दन पर इस प्रकार से जो पुतले की गर्दन होगी उस गर्दन पर आपने अच्छे तरीके से इस प्रकार से लपेट देना है और इसको कस के गांठ लगा देनी है। इस प्रकार से, इस प्रकार से आपने कस के गांठ लगा देनी है। और लगाने के बाद दोस्तों आपने क्या करना होगा कि आपने लाल मिर्च लेनी है। इस मंत्र को पढ़ते ही जाना है। एक बार मंत्र को पढ़ा, फिर से इस मिर्ची को इस प्रकार रख दिया, दूसरे वाली को इस प्रकार रख दिया, तीसरे वाली को इस प्रकार रख दिया, चौथे वाली को इस प्रकार रख दिया, पांचवें वाली को इस प्रकार रख दिया, छठे वाली को इस प्रकार रख दिया और सातवें वाली को आपने इस प्रकार से रख देना है। सातों की सातों मिर्चों को आपने अपने शत्रु के पुतले के ऊपर रख देना है। उसके बाद दोस्तों आपको आवश्यकता पड़ेगी सिंदूर की। तो इस प्रकार से आपने चुटकी भर सिंदूर ले लेना है और इस पुतले के ऊपर आपने थोड़ा-थोड़ा छिड़क देना है। ये देखिएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आपने पुतले के ऊपर सिंदूर छिड़क देना है। और सिंदूर छिड़कने के बाद, क्योंकि सिंदूर छिड़कने से क्या होता है कि जो बुरी शक्तियां होती हैं वह उनका हम लोग आवाहन करते हैं मंत्र जाप के द्वारा। तो जो मंत्र मैं आपको अभी बोलकर बता के हटा हूं उस ही मंत्र का आपने उच्चारण करना होगा कम से कम एक सौ इक्यावन बार। तो एक सौ इक्यावन बार आपने इसी मंत्र का जाप करना है। ओम दक्षिण भैरवाय तंत्रबंध निग्रही सर्व शत्रु संहारणी कार्य सिद्धि कुरु कुरु स्वाहा। इस मंत्र का आपने टोटल एक सौ बार जाप कर लेना है। और जाप करने के बाद दोस्तों आपने क्या करना होगा कि उसी लाल कपड़े में इस पुतले को आपने लपेट लेना है और लपेट के अच्छे से कुछ लकड़ियां, कुछ कागज लगा के आपने इस पुतले को उसी ही स्थान के ऊपर जला देना है। और जलाने के बाद जो भी इसकी राख बचेगी वह आपने रात्रि के 8 बजे से लेकर 12 बजे के बीच में बहते हुए पानी में प्रवाहित कर देना है। अगर आपके पास बहता हुआ पानी नहीं है तो दोस्तों उसे आप किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे या आक के पेड़ के नीचे छोटा सा गड्ढा खोद के दबा दीजिएगा। बस दोस्तों इतना ही आपने करना है। आपके शत्रु का खेल हमेशा हमेशा के लिए खत्म, वह कभी भी आपको परेशान नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों यह बहुत ही पावरफुल टोटका है, बहुत सोच समझ कर ही आप इस टोटके को अंजाम दीजिएगा, क्योंकि छोटी सी भूल आपको भी नुकसान पहुंचा सकती है और किसी की आपका किया हुआ मजाक किसी की जान भी ले सकता है। तो ऐसा आपने भूल कर भी नहीं करना है। बहुत अधिक आवश्यकता हो तभी आप इस टोटके का इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि यह किसी की जान का सवाल है, तो किसी के साथ बिल्कुल भी मजाक आपने नहीं करना है। मजाक में भी यह टोटका बिल्कुल भी नहीं करना है। तो दोस्तों इस टोटके का इस्तेमाल कीजिए और अपने शत्रु से हमेशा के लिए छुटकारा पाइए। अधिक जानकारी, सहायता और हमारे विशेषज्ञ से बात करने के लिए स्क्रीन पर दिखाए नंबरों से आप हमें संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको किसी अन्य सहायता की आवश्यकता होगी तो भी आप हमें संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों। जय मां भद्रकाली, जय महाकाल।